सो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Yashraj Solutions में। मैं हूं आपका दोस्त टेक्निकल मुकेश। तो जी हां दोस्तों, आज के वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूं Chrome browser का ऐसा extension जो आपकी cookies को Automatically delete कर देगा। तो जी हां दोस्तों, हर बार के अंदाज में ज़्यादा समय न लेते हुए हम इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो जी हाँ दोस्तों, आपको सबसे पहले अपने सिस्टम में Chrome browser को ओपन कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर हम Chrome browser को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो Chrome browser है वो ओपन हो चुका है। सिंपली इसके बाद आपको Chrome ऐप्स मेनू पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर Chrome ऐप्स मेनू पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद आपको Chrome वेब स्टोर पर क्लिक करना है और इसे ओपन कर लेना है। इसके बाद सिंपली आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है cookie auto delete. तो यहाँ इतना टाइप करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड का जो एंटर है उसे प्रेस कर देना है। तो आपके सामने जो सर्च रिजल्ट्स आएंगे उसमें आपको सिंपली जो फर्स्ट वाला है cookie auto delete, ठीक है, offered by C A D team, इसी को आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको इस extension को Chrome के साथ ऐड करने के लिए ऐड टू Chrome बटन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद ऐड extension वाले बटन पे आपको फिर से क्लिक कर लेना है। तो यहाँ जो extension है Chrome के साथ ऐड होने में कुछ समय लेगा। इसके बाद आपके सामने एक पेज ओपन होगा। सिंपली आपको चले जाना है सी ए डी सेटिंग्स में। सी ए डी सेटिंग्स में जाने के बाद आपको फर्स्ट वाला बॉक्स है उसे चेक कर देना है, इनेबल ऑटोमेटिक क्लीनिंग, और यहाँ टाइम आपको जो सेट करना है वन सेकंड से टू सेकंड तक आप notification का तो जो टाइम है वो सेट कर सकते हैं। आप इसके बाद आप जो भी टैब क्लोज करेंगे उसकी जो cookies है वो Automatically delete हो जाएगी। तो यहाँ देख लीजिए, मैं इस टैब को क्लोज कर रहा हूँ तो नीचे आपको notification दिखाई दे रहा है कि जो cookies है वो Automatically delete हो चुकी है। तो चलिए यहाँ पर एक और टैब को मैं ओपन करता हूँ। तो देख लीजिए यहाँ पर जो cookies है वो Automatically delete हो चुकी है। इसी के साथ आप यहाँ पर extension मेनू में जाके extension को एक्सेस कर सकते हैं और उसकी सेटिंग्स में आप जा सकते हैं। साथ ही साथ जो ऑटो क्लीन है उसे आप डिसेबल्ड कर सकते हैं, इनेबल्ड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप जो notification है उसे भी डिसेबल्ड कर सकते हैं। यदि आपको notification नहीं चाहिए तो मैं रेकमेंड करूंगा कि आप ऑटो क्लीन को इनेबल्ड ही रहने दें। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। Once again thank you for watching.